नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bazar ke pandit में। तो दोस्तों आज बात करेंगे एक बहुत ही बड़ा मुद्दा जो आपको पता है कि मार्केट के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आप इसको एनबीटी टाइम्स पे जाके देखिएगा, पढ़ सकते हैं। अपडेट आपको देखिएगा देखने को मिल रही है और ये पर्टिकुलर जो एरिया है इसमें दो देखिएगा देश जो बड़े देश हैं, ये देखिए आपको देखने को मिल रहा है दो बड़े देश यहाँ पे इन्वॉल्वमेंट देखते हुए देखने को मिल रहे हैं। किससे इन्वॉल्वमेंट देखने को मिल रहे हैं? हूती ग्रुप जो कि एक रीबल है और यमन का एक ग्रुप है, लाइक जैसे देखिएगा आपको फिलिस्तीन का हमास देखने को मिलता है। तो ये रीबल्स हैं, आपको पता है। इनका काम ये है कि अगर उन्होंने किसी को सपोर्ट कर दिया है तो किसी भी तरीके से वर्ल्ड इकॉनमी को डिस्टर्ब किया जाए ताकि हमास पे जो अटैक हो रहे हैं इसराइल की तरफ से उस पर कोई वार्तालाप हो, उस पर कोई शांति वार्ता हो, उस पर कुछ ना कुछ देखने को मिले। तो अगर आप देखेंगे लाल सागर में शुरू हो सकता है बड़ा संघर्ष। तो आप समझ सकते हैं लाल सागर को आप ऐसे मानिए it is like a port. और आपको पता है जब एक पोर्ट जो बहुत ही इंपॉर्टेंट पोर्ट है, जहां पे अगर आप देखेंगे कि बहुत ज़्यादा इंटरनेशनल ट्रेडिंग की जाती है, तो ऐसे में वो चीज़ कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है, ये इस बात से अंदाज़ा लगाइए कि हूती ग्रुप ने रेड सी के रूट को ही टारगेट इसलिए किया क्योंकि इसमें देखिएगा पूरा वर्ल्ड डिस्टर्ब होगा। तो अगर आप देखेंगे हूतियों पर एयर स्ट्राइक लॉन्च करने की तैयारी कर रहा है, यानी कि अमेरिका और ब्रिटेन हो सकता है अब डायरेक्टली इन्वॉल्व हो जाएं इस पर्टिकुलर युद्ध में कि एयर स्ट्राइक करके हूतियों को क्या किया जाए, अच्छी तरीके से इनका बिल्कुल इनको दबाया जाए। तो आप देख सकते हैं आपके सामने अपडेट आपको देखने को मिल रही होगी। हूतियों विद्रोहियों ने हमलों में लाल सागर में इजराइल और अमेरिका को काफ़ी ज़्यादा तंग किया हुआ है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे 156 वेसल हैं और आपको पता है इसमें 21 लाख के कार्गोज हैं जिनकी टोटल कीमत 102 अरब डॉलर बताई जा रही है। और ये एक ऐसा रूट है जिसके कारण देखिएगा बहुत ज़्यादा किराया बच जाता है, बहुत ज़्यादा वेट जो फ्रेट होता है, आपको जो कॉस्ट ऑफ देखिएगा ट्रैवलिंग होती है वो बच जाती है और इससे आपको जो कमोडिटी है, जो क्रूड है वो सस्ता मिलता है। लेकिन अगर आप देखेंगे तो हूतियों ने यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा परेशान किया हुआ है और चलते इजराइल अमेरिका से जुड़े जहाज़ों को समुद्री रास्ता तक बदलना पड़ा है। यानी कि ये दोनों देशों के जो जहाज़ हैं उन्होंने अपना री रूटिंग करी है और री रूटिंग के कारण क्या हो गई है, कॉस्ट बढ़ गई है और वो कॉस्ट आपको रिफ्लेक्ट होगी अभी आने वाले टाइम में। ऐसे में अमेरिका अब हूतियों पर एक्शन के मूड में है।
और ब्रिटेन और अमेरिका की नौसेना जल्दी बड़ी कार्रवाई कर सकती हैं। और अगर यहाँ पे बड़ी कार्रवाई हुई तो हो सकता है गल्फ कंट्री से ईरान यहाँ पे हूतियों का क्या कर दे, सहयोग कर दे, जो कि ईरान बहुत एक्टिव है इस समय। ईरान चाहता ही नहीं है कि यहाँ पे हमास को कोई प्रॉब्लम हो और हमास को बचाने के लिए वो हर एक प्रयास कर सकता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत ही इम्पोर्टेंट ये जो अपडेट है आपको देखने को मिल रही है और ये क्रूड ऑयल के लिए और और सारी कमोडिटी के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप देखेंगे आ, सबसे वेस्ट शिपिंग लेन माना जाता है, यानी कि यहाँ पे सबसे ज़्यादा इंटरनेशनल ट्रेड होता है। हमले शुरू होने के करीब पहुँच गए हैं, यानी जल्दी उनकी फोर्स रेड सी में बड़ी कार्रवाई शुरू कर सकती है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे पूरी तरीके से डिफेंस चीफ ने लाल सागर में ईरान समर्थित हूती विद्रोहियों पर संभावित सशस्त्र प्रतिक्रिया पर बातचीत करते हुए कहा कि ब्रिटेन के डिफेंस सेक्रेटरी शॉप्स ने कहा कि लाल सागर में व्यापार को बाधित कर रहे आतंकी अब जल्द ही इसका खामियाजा भुगतने जा रहे हैं। तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पे जैसे ही ब्रिटेन या अमेरिका की तरफ से कोई बड़ा एक्शन होगा, ईरान इस पर्टिकुलर वॉर में इन्वॉल्व हो जाएगा और फिर ये वॉर थोड़ा सा ब्लॉकेड में डिवाइड हो जाएगा कि एक तरफ एक ब्लॉक होगा जो हमास को सपोर्ट करेगा और एक तरफ एक ब्लॉक होगा जो इसराइल को सपोर्ट करेगा और वो एक्सटेंशन थोड़ा सा डिस्टर्ब कर सकता है मार्केट को। तो इसलिए आपको थोड़ा सा प्रोएक्टिव लेना रहना है। और अगर आप देखेंगे तो यूके के कई सारे जहाज़ भी ये देखिएगा यहाँ पे निशाना बने हुए हैं और 20 जहाज़ों में से 8 या तो यूके में पंजीकृत थे या उनके चालक दल में ब्रिटिश थे। तो आप देख सकते हैं यूके के जहाज़ों को भी बहुत प्रॉब्लम करी गई है और अमेरिका के जहाज़ों को भी बहुत प्रॉब्लम करी गई है, इवन इंडिया को भी बहुत प्रॉब्लम हो रही है। तो इसलिए बी कॉशियस। अगर क्रूड के दाम अचानक से आपको कभी भी रात बिरात देखिएगा बढ़ते हुए देखने को मिलते हैं तो be cautious in the market. Thank you so much.